नमस्कार पुडाम हमें नेहा नेहारिका आपकी भावी जी और आज हम फिर से निकल गए हैं मैदान में आज का सबसे बड़ा मुद्दा लेकर और आज का जो हमारा मुद्दा है वो अभी बिहार का सबसे बड़ा और सबसे जो है वो कहा जाए कि वाइरल मुद्दा है वाइर का सर्वेक्षन कराएंगे और उसका पका कागस बनेगा है ना मतलब देखी कि हमारे हाँ जो है हमेशा से जो है जमीन को लेके बड़ा विवाद होता है अगर बिहार की बात करें तो यहां पर तो तीन माफिया भूम माफिया बालू माफिया और दारू माफिया तीन तरह के मा कि भूमी सर्वे अफवत् है यर राहत है आई पर पूरे बिहार में एक साथ बुमि सर्वी शुरू हो गया है, बहुत लोग को कुछ समस्या भी आ रही है, बहुत लोग कुछ फाइदा भी देख रहे हैं, है ना? तो सबसे पहले यह बताइए कि इससे आफ़थ है या राहत है अगर यह सरकार कर रही है तो एक बहुत अच्छा कदम भी है और इसको अच्छे तरीके से अगर किया जया तो इससे कोई लडाई जगड़ा या किसी तरह का कोई बात न होगा और बहुत अच्छी बात हो जाएगी कि सब के नाम से अपना अपना जमीन हो जाएगा बहुत बढ़ा मुद्दा रहा है और जमीन का विवाद जो में सब से जाधा होता है तो क्या लगता है कि ये जो हो जाता है तो इन सब विवाद में थोड़ी सी कमी आएगी और लोगों थोड़ा और सहुलियत होगा जमीन के मामले में? कर संथा जाजी मामले में? बदमाशी की है जो कोई पेप़ नहीं दिखा पाये उसके जमीन को सरकार ने बिहार सरकार कर दिया या उसका नक्सा कट क गया लेकिन जो सरकार का जो system था उसके अनुरूप सुधार के भी गुणजाईस बनी लेकिन चुकिस सरकार था अंग्रेजों का इसलिए उसके जमाना में उतना सुधार नहीं हो सका तो सरकार का यह मंसा था कि इसको पुर्णा सर्वे करा है बहुत लोग को परिशानी भी आ रही है बहुत लोग कहते हैं कि हम लोग को जो है वो कहा जब डिजिटल किया गया सारा जमीन के कागज को तो कुछ-कुछ गरवडिया हो गई हैं जिसके कारण हम लोग को बड़ा परिशानी हो रहा है और एक समय भी कम मिला है जी मैं बतला देते हैं लेकिन जब साथ के सरवे हुआ तो सरकार ने पॉलीसी तै किया कि सभी जमीन का सरवे हो चुकि डीजिटल जमाना नहीं था लोग उतना विक्सित नहीं थे इसलिए सरवे एस्पोर्ट पर जाकर हुआ सरकार का ये अच्छा कानुन था सरवे करने का लेकिन जब गाओं में गया सरवे कराने के लिए तो कुछ लोगों उस्तमाई भी उपलब्द नहीं थे कुछ लोगों ने पेपर नहीं दिखाया जिसके चलते जिन लोगों ने पेपर नहीं दिखा पाए उनके जमीन को सरकार न लोग जिनके जमीन को दखल कबजा करते हैं इस सर्वे के माध्यम से गुंजाइस है कि उनका जमीन अपना हो जाएगा इसमें समस्या क्या रही है यह बताई यह समस्या है ऑल्लाइन में साथ चीज अपडेट नहीं है को अपलाई किया बहुत जल्दी बाजी किया पब्लीक को जगाया है यह अच्छी बात है इनको एक साल टाइम देना चाहिए था चुक्कि किसी के पास प्र नहीं है आपको प्रणाइम मिलना चाहिए था एक साल देना चाहिए एक साल में लोग जो है अपने बारे में अपने आपस में तुल्जान लेना चीजिता मामला बैठे करेंगे पहले मौकिक बटवारा होता था बटवारा उसी हिसाब से अभी है अब वह मौकिक चलना है जिन लोगों को प घर में खांदान में आपसे बैठेंगे एक साल टाइम मिलना चाहिए गौर्वर्मेंट जल्दीवाजी किया है गौर्मेंट को जल्दीवाजी नहीं करनी चाहिए हम नितिश्कुमार मुक्वंतिरी साब करते हैं कि इसको जो है जतना जल्दो वक्त दिया जाए यह होना चा इन लो खाली उठाने करने मज़ा रहा है यह चीज़ कर देना है पब्लीक के देखिए कितने पासा खर्च रुप्या मजबूर कमाता है दो सुरुपया उसका फोटोगोप भी जा रहा है कुछ कायम का पेपर नहीं है आप करमचारी के पर जाओगी करमचारी बोलता है नही है आप करमचारी के पास जाहिए सभी का मन्जिव है बढ़ा हुआ है तो इसको एक साल वक्त मिलना चाहिए आप लोग को आप लोग के शुरू हुआ कि नहीं हो चुका है क्या क्या आप लोग तेयारी कि लिए उसके लिए बंसा वाली का पेपर लेके फरम भड़के जामा क तो उसमें कुछ दिकत भी आ रहा है नाए दिकत नहीं आ रहे है आप लोग को भईया जी मैं हमारी जमीन जो है उर्वजों की नाम सिति और सब का मलकाना एक ही बढ़काव थे और जो जैसे की जमीन पहले मोखी बटवरा हुआ पहले लिखा पढ़ी नहीं होता था अभी ज जैसे की कागज मांगे रसीद भी मांगते हैं तो तो रसीद भी नहीं होता है नमबर हमको मिले रहे तब ना हम बचपन में थे पाचे साल के थे तो पिता जी गुजर गया हम क्या जान रहे हैं हम तो कुछ जान नहीं रहे हैं उसके बाद से आप खोज ख़बर नहीं लिए गर है और एक लेन को ऊपार दो तुकरा दिया और पांचे जगर प्लोट था उसमें से हमको कोई हिस्षा उस्षा नहीं दिया और बोल रहा है कि मोखी में पीता जी तुम्हारा बेश दिया तुझे से अभी मान लिया जाए कि अभी नजमीन सर्वे को लेके बात आ रहा है इस पहुंच लोगों को को अथी होता है जरने खीर देखता है तरने फिर गिया क्या समस्या कुछ नहीं है अच्छे है सर्वे होना चाहिए मुख्या जी ने भी सारे पब्लिक को बुला के आम सभा करवाया पब्लिक भी जागरूब हुई लेकिन इसमें बहुत से तूटिया है हाई और या कुछ पी पर घर गायब धर अनलाइन में भी बहुत सा जुक्त ही कितने के पास कागज है लेकिन उलाइन में नहीं है तिसे से रहर जाता है बहुत सर जो है वह भी जञा जिखने का जो विवात चलते रहता है वे सबूढा कलियर हो से बहुत फ़ायदा होगा की जितनी जमीन है वी बाधित है वो सब कर डिफार हो जागा बहुत शर्वे आफत है यह रहत है इस अधर दरा सवाथ भी धव थकि दislast मुख्या जी बोले भाई सहहीं ठीक बोले लेकिन सरकार का और इस्के आप क्या नग वैंकि जादे लोग को परसानी औला है को तो हुला जो जिसके बाप दादा के नाम से है तो हमारे बाबुजी रसीद कटवाये अब dość अब शो सहां हुआ काद का सिग neuen था कि सकार्द हो अ Maison तो इतने दिन से आप मतलब जमीन सरवे तो आज हो रहा है लेकिन हमको आपको तो पता होगा ना कि हमारा जमीन है की नहीं है अभी आप देखिए रागोपुर मतल हो गया है अब आप अगभाद का नीवस है वहां सब घायल होकर होस्पिटल में है उसका डीजन क्या हो रहा है जैसे मानतवा बखिक बतवारा हुआ है पुराना बटवारा है सब लोग जोतर है कबजा में है जोतर है पेपर आपके नाम पर नहीं है पेपर एक भाई की नाम पर एक दादा के नाम पर है अब वहां पर प्राबलम लोग दे नहीं रहा है कि भाई आपस बटवारा कर लिजे बैठ जाएं तो लोग टाल लाए जतना जल्दी सर्वे हो जाए तो निकल वाने का तो और भी तरीका है तुब बंद हो गि क्या चाचा ज़ी आफद है की रहते ही समीन शर्वे से क्या लगता है रहत हैं लेकिन सरकार के काम जब आती है ना तो धूरा रह जाता है वहां से पास हुआ लेकिन देखिए आप सही चीज बोले हैं दारू माफिया बालू माफिया और भू माफिया तीन चीज बिहार में बहुत ज्यादा हावी रहता है यह ग्यादा रहा है तो यह जमीन सर्वे जब हो जाएगा तो क्या लगता है कि जो हुट है इसमें कोई डाउट नहीं है कि परेसानी नहीं आ रहा है लेकिन परेसानी इसलिए आ रहा है क्योंकि हमारे हाँ जो है सब काम लटर पटबिहार में करने का परंपरा बना बना हुआ है तुम ने रखला हम रहा है लेकर शुकर सरकार बढ़ जाती है अब ही लेंड सर्वे जो हो रहा है उससे क्या लगता है परिसानी भी लोगों को हो रहा है पर है रसीद भी कट रहा है सब कुछ है ऑनलाइन पर जा रहा है जमीन का जो है सुन देखा रहा है जहरा है पर देखा रहा है उसमें का अरे अब बहुत सा प्रोब्लम है कोई चीज में दिक्कत होता है शुरू में आज अब सीस्टम पर आ जाता है तो हर चीज सही हो जाता है कि परिवर्तन जब होता है तो उसमें कुछ ना कुछ कीमत चुका नहीं कोई राजनीतिक दिरिष्टी कोन से उपर उठके देखेगा तो बहुत अच्छा चीज है सभी लोग को यह जो आप अभी देख रहे हैं सर्वे हो रहा है इसमें काफी समय लाएगा इसमें सरकार को समय मंद जो समय है निरधारी जो किया गया इसमें लाएगा इसमें एक साल कम से कम समय लाएगा तभी ठीक चीज है कि नहीं बताए अच्छी चीज है पटना में जाइए ना एक सेख नेता का बिघा बिघा में जमीन नीकल रहा है जरीब के रहे लाई नहीं है अब बढ़िये बात है कि कौन नेता के कैतरा जमीन है सहर में पता चल जाएगा जमीन के बारे में पता चल जाएगा है कि नहीं होना जरूरे बाइट समय लगेगा नहीं हुआ है जिसका हो गया वाला 65 का है बारे में दोगा दोगा थे नहीं कटीन हुआ है क्मुदध में रूसीब लोग नहीं कटीन है लोग का पैड खिला गया है मुद्ध relat रहे घशी टारभ सब्सक्राइगा गत सामी के कारा होज देगा बधी बढ़ना हुआ इसके बाद जाते हैं तो जल्दी कीजें जल्दी कीजें मेडम समय दिया जाए अच्छी बात है लेकिन जो मोगी बढ़ारा आती कि यह हुए पर भी अब्डेक्शन आतिकर ना चाहिए आप लोग भी दिक्कत आ रहा है क्या दिक्कत हो रहा है मत आप लोग को भी नहीं दिक्कत है देखिए कि इदे देखे कि चाची लोग भी जराइन से भी बात करते हैं जर्मीन के ज़सराव हो गलो यह तो नीदे अब इसादने पर सब्सक्राइब कर दो जमीन के सर्वे से का लगाई फाइदा होते हैं अब फाइदा हाई कि किया इसे तो हमने जमीन के सर्वे हो जीती सब के नाम पर चाड़ जिता है अब नाम पर चाहर जाती तर ठीक है ना अभी ना चाहर रहा है तो तो सर्वे नहीं होगा तब ही लड़िएगा नहीं होगा आपके पिजा जमीन आपके नाम पर चाहर रहा है तो देखें कि यहां पर जो है वो कहा जाए कि भूमी सर्वेक्षन का पूरा मुद्धा है इसमें मिला जुला के एक जो सबसे बड़ी बात निकल के यह सामने आई है कि अगर अच्छे से हो जाता है तो बहुत बड़ी रहात हो जाएगी लेकिन उसके लिए थोड़ा सा अगर समय मिल जाता है तो और सबसे बड़ी रहात हो जाएगी तो फिलाल इस अपिसोड में अगले एपिसोड में लोग फिर से मिलेंगे एक नया मुद्धा के साथ और कोशिश करेंगे कि इसमें जो भी नया अपडेट आता है जो भी नई समस्या या जो भी नया समाधान आता है उससे भी आपको रूबरू कराएं उसके बारे में भी आपको दिखाएं और उसकी भी जानकारी आपको दे फिलाल बाई बाई